शब को बहुत बहुत प्यार कार्डेंट एनरजी अपडेट जो मुझे फील हुआ है वैसा मैं आपको बोल रही हूं वैसा ही मैं वीडियो बना रही हूं यह जो सेबन सेबन पोटल लाया और यह जो पुरनिमा है तो इन सभी में जो चीज हुआ है कि आपको बोला जा रहा है जो भी बाचा कुछा आपकी सापकॉंसस में गर्वेज है उनको हील करो अभी का जो एनर्जी है आप मेडिटेशन करे या ना करे मेडिटेशन करते हो तो बहुत बढ़िया है ना भी करे तो आपको पूश करता है और यह सब फीलिंग आपको नेचरली होता है जो भी पुराना चीज आपको रियालिजेशन होगा कहां आपकी गलती थी या कहां आपको अभी भी सटिक करना है और यह भी हो सकते हैं कि पुराने लोग आ सकते हैं जहां से आप जिस चीज को आपने लेटको क्या है उस सारकम्टंस आ सकते हैं सामने या आपकी कोई भी बुरी आदत कोई भी चीज को सोचना किसी ने आपके साथ बुरा बेभर किया हर्ट किया वो चीज फिर से लौट किया ना क्योंकि जब आप मेडिटेट करती हो या नहीं भी करती सेनरजी में ये आपकी अंदरना मन्थन कर रहे हैं और जो भी नेगेटिविटी हैं वो बाहर ला रहे हैं जो पहुत पहले से जागे हुए हैं उनका तो बचा-कुचा चीज अभी बाहर आ रही हैं जैसे मेरा भी हुआ क्योंकि मैंने ये फीलिंग किया तभी मैं ये बोल रही हूँ और मैंने बीच में साथ दिन का एक गैब भी लिया था ये चीज हील करने के लिए क्योंकि मेरा भी ऐसा ही है जैसा आपका है और बस ये है कि मैंने उस चीज को रेकोगनाईस किया और मुझे लगा कि ये चीज मुझे हील करना है देखिए एक मिनिट आपको बैट के सोचना है कि क्या अभी इस टाइम में मुझे खुश नहीं होने देती क्या मुझे आनंद में नहीं रहने देती जब आप खुश होते हो आनंद में होते हो तब आपकी फिक्वेंसी बहुत हाई होती है जब आप खुश होते हो तब गौड के थंक्यू कहते हो गैटेटिट में रहते हो कि आपने जो भी दिया मैं बहुत खुश हूँ तो क्या आपको खुश नहीं फिल कराता आपको एक मिनिट बैटके सोचना है और वही आपको हील करना है वहाँ से आपकी हीलिंग शुरू है मैंने जो 77 पोर्टल मेडिटेशन बनाई थी मेरी टेलिग्राम में मैंने डाली थी वो मैंने यूटूब में नहीं डाली वो मैं डाल दूँगी अभी भी आप वो मेडिटेशन कर सकते हैं क्योंकि वो इस बाड़े में ही है कि पुराना चीज जो चीज आपको खुश नहीं फील कराता जो चीज आपको हाई वाइब्रेशन से बीचे ले जाता वो ही आपको हील करना है जिन लोग अभी भी स्पिरिटुलिजम में या इस पात पर नहीं है कि अपना वाइब्रेशन बराना है आपका खुद का जो भी ब्लॉकेज है देखने का नजरिया है जो हमने एक चश्मा पहना था माया का या जो हम डड़ते थे अपना सही माइने में हम क्या है हम लोगों की सामने वैसा नहीं रह पाते हम एक क्या बोलू मैं कुछ पहन लेते हैं मुखोटा और हम दिखाते हैं कि हम ऐसे हैं हम अपना सच नहीं बता पाते क्योंकि उसमें आपको गिल्ड फेल होता है ना तभी तो आप अपना सच नहीं बता पाते तो उस चीज को आपको हिल करना है यही चीज हमें पीछे खीचता है और यही चीज हमें लो वाइब्रेशन में ले जाता है पूड़े दुनिया में हम खुद को हीज कर सकते अगर खुद को हील कर लेते हैं तो बहुत बड़ी वात है आप आर्थ की फिक्वन से बरा रहे हूँ क्योंकि आप आर्थ की अंदर हो हर कोई अगर यह सोचे मैं खुद को हील कर लू कहां मेरी problem है, कहां पर मैं चुक रही हूँ ये अगर मैं heal करूँ, तो मैं art को heal कर रही हूँ हम बहुत लोगों की बात सुनते हैं, बट कितना follow कर पाते हैं तो अभी ऐसा time है, बहुत ज़्यादा spiritual work करने की भी जरूरत नहीं है simple रहिए, grounding कीजिए और body का धान रखिए क्योंकि आपकी body आपकी मंदिर है, वहां से आपकी soul की light सो होती है आत्मजोती कहते हैं उसको, तो अपनी body में प्राना दीजिए जिस खाना में प्राना है, प्राना शक्ती, जो जिन्दा है, वो खाना दीजिए यही कुछ चीज करके, अगर आप सोचोगे कि बहुत जादा कठीन है spiritualism या अपना vibration high करना एक time आपको पता है, मुझे डर लगता था यह बात सुनके कुंडलनी जागरन मैं बहुत डरती थी इस बातों से, 2018 में तो एक चीज मैंने realize किया, बात में जिन लोगों ने बुक लिखा, उन लोगों ने अपना कुंडलनी जागरन नहीं किया या उन लोगों ने साधना नहीं की और जिन लोगों ने साधना किया है, वो बुक नहीं लिखा क्योंकि वो तो बहुत, मुझे नहीं पता कि वो इतना लिखा जो है वो बहुत कठिन है और हो भी सकता है क्योंकि आज से 20 सल पहले यह चीज अलग थी अभी का 2012 की बाद से फिक्वेंसी आर्थ का अलग है यह जो संजोग बन रहा है यह बहुत पहले से इसका तैयारी चल रहा था अब बहुत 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 जादा लगी है कि इस टाइम में आप है हाँ जी जिन्दा खाना मतलब यह नहीं कि जिन्दा जीब खाना है जिन्दा मतलब पका हुआ खाना नहीं खाना है मतलब प्राना सक्ति किस में होता है, फल में होता है, स्प्राउट में होता है, पत्या में होता है, ये सब आपको घाना है इन सब चीज खाने से कुछ चीज अगर आप बहुत सिंपल हैं अगर थोड़ा कुछ चीज आप धान रखोगे ना तो आप हाई वाइब्रेशन में रहोगे बस आपको अपनी खाना के धान रखना है और जिस टाइम भी आप लोग होंगे ऐसा नहीं कि जो स्पिरिच्वल लोग हैं जो आपको वीडियोज में बोलते हैं वो लोग नहीं होता वो भी होते हैं बट आपको क्या है ना भी हमारी माइन वॉडिस प्रेट एक लाइन में नहीं है तो आपको प्रैक्टिस मत्तब रटना परता है तो आप क्या कर सकते हैं आप अलग-अलग affirmation कर सकते मैंने energy tapping के साथ affirmation एक वीडियो भी दिया है तो वो energy का हर एक हमारे body में होता है point उस point में अगर अगर अब tap करते हो तो जो block energy है वो flow होता है channelize होता है और मैंने इस चीज के लिए भी इस चीज के लिए ही seven seven portal की meditation दिया था कि पुराना चीज जो भी आपके अंदर आ रहा है और नहीं भी आ रहा है जो आपको खुश नहीं करती वो इस चीज को अब इस light में फेक दीजिए दे दीजिए और इस light से अपना जो hole बना है अगर आप खुद को hole नहीं feel करते तो इस light से अपने आपको hole बनाईए बस जिस time आप feel करते हो low उस time में आप बस ये सोचो कि मेरी आँख से मैं देख पा रही हूँ मैं घर बेटे सारी information collect कर पा रही हूँ मुझे खाना मिल रहा है मेरी हाथ है मुझे सास लेने में तकलीप नहीं है मैं बहुत लखी हूँ और आप लखी है अगर नहीं होते तो इस time जनम नहीं लेते अपको पता है कितना सोल ने कितना इच्छा जाहिर किया इस time जनम लेने के लिए 26 मिलियोन साल लगे इस संजोग को बनने के लिए क्योंकि आर्थ इसके पहले कभी नहीं गया था मैंने जो बिंगौली में वीडियो बनाई उसमें इस चीज के बाड़े में मैंने creation की बाड़े में क्या हुआ था जो मुझे लगता है वैसा चीज मैंने बताई और आगे उस वीडियो का हिंदी में करके दोंगी बट मुझे ये लगा कि कार्डेंट अपडेट पहले देना जरूरी है देखिए जितना डिस्ट्रक्शन होगा उतना कॉन्स्ट्रक्शन भी होगा यहां दो एनर्जी काम कर रहा है ना तो अगर हम हीलर हैं मैं हीलर हूँ मैं टांस्म्यूट करती हूँ negativity को to the love तो मेरी आख में कुछ भी destruction नहीं है मैं नहीं देखती destruction को मैं नहीं मानती मैं सर्फ और सर्फ growth को मानती हूँ और आप खुद creator हो तो आप जिसको मानते हूँ वही आपके लिए सच है वही आपके लिए absolute सच है मैं एक चीज आपको बताओ जो यह भी मेरी एक downloading बोले feeling बोले यह कही भी book से मैंने नहीं पड़ी God क्या है अलग-अलग लोग अलग-अलग चीज कहते हैं वो मादर है या फादर है क्या पता हम फादर बोलते हैं हम ब्रम्भ बोलते हैं उनको हम फादर बोलते हैं और उनकी चाली का शक्ती को हम मादर बोलते हैं बट किसको पता हैं वो फ्रूस वो जेंडर हैं उनकी? ये भी तो हो सकते है ना मैं जैसा लगता है उसका कोई जेंडर ही नहीं है क्योंके ये भी हमने टैग लगा दी वो letter है वोradar है वो पिता है वो Creator है वो यह हमें बनाया है ये सच है वो हो सकता है वो फादर हो या मादर हो कुछ भी हो आपने सिपका वो मुर्ती भी देखा न अर्द नरिश्वर तो creation सिर्फ फादर से नहीं होता मादर को भी जुरूरत होता है तो वो एक है वो उसमें अलग कुछ नहीं है अगर वो सकती मान है तो उनका जो चाली का शकती वो उनका सकती है अगर वो पानी का ग्लास है तो पानी उनका शकती है एक दूसरे का पड़ी पुरुक है एक दूसरे के बिना कुछ नहीं है मिटी में फेका हुआ पानी या पी नहीं सकते आपको हाथ का कटोड़ी बनाना होगा या कुछ गिलास यूज करना है तो उस चीज को यूज करने के लिए आपको कुछ चाहिए वैसे ही शक्ती भी सिब के बिना अधोरा है और सिब भी सक्ती के बिना अधोरा है तो हम कैसे बोल सकते हो पिता है ये भी हमारे लगाये हुआ टैग है और ये भी है कि कोई लोग बोलते हैं वो साकार है या निराकार है क्या पता उनका वो असिमित है तो कही जगा वो साकार के उपर निराकार और निराकार के उपर साकार है क्या पता है हमें तो कुछ नहीं पता हम एक चीज को लॉजिकली समझ सकते हैं कि वो एक consciousness है चैतन्न है super consciousness और वो खुद सीखने के लिए उन से छोटी छोटी अबदार बनाई हमारी जैसा मत्तब परमात्मा से आत्मा निकल के आई और वो अनुभब करते हैं अलग-अलग life time में अलग-अलग चीज और जाके फिर super consciousness से मिलता है और वो जो उन्होंने उन्होंने इतना दिन तक अनुभब किया उसको super consciousness में मिलाता है तब गौड भी सीखता है आप क्यों जब enlightenment मिलता है तब लोग बोलते हैं अहम ब्रम्भास में क्योंके वो super consciousness में से मिल जाता है या वो अपने अंदर वो consciousness जगा लेता है अपको पता है जैसे जैसे लोग साधना में आगे बरते हैं वो consciousness जगाने में उनको अलग-अलग चीज मिलता है जैसे वो लोगों की बिमारी ठीक कर सकता है वो लोगों की भग जो है destiny बोल सकता है वो अलग-अलग चीज कर सकता है किसी-किसी कोई-कोई तो हवा में उड़ भी सकता है ये क्या है ये बोला जाता है सिद्धी ये है क्या वो super consciousness में बहुत पहले से था आप बस जगा लिये अपने अंदर वो consciousness जब अब पूरे जगा लेते हो तो आप में और गौड में कोई फरक नहीं है जैसे क्रिस्णा ने Lord क्रिस्णा ने किया था उन्होंने बस सर्प उन्होंने बोला था और उन्होंने वो रूप दिखाया था कि मैं ही हूँ क्योंकि उन्होंने अपने अंदर वो super consciousness पूरा जगा लिया था ये चीज आप बार बार आते हो ये आप की मौक्ष क्या है मौक्ष अगर आप साकार रूप में कुछ भी गलत नहीं है आप उनको साकार रूप में चाते हैं तो मौक्ष उनकी दिब जगत में जाके आपका उनकी काम ये जो जैसी हमारी आत का प्लानेट है ऐसी बहुत सारी माल्टिवर्स में ऐसी माया की बहुत प्लानेट है उनको चुराने में उनका help करना है या अगर आप निराकार में विस्वास करते तो आप पानी का बूंध है आप जागे सागर में मिल जाते हो बट अगर आप उस टाइप का मौक्ष लेना चाते हो तो जब आप मिल जाते हो तब आप एकाकार हो जाते हो आप में और गौड में कोई फरक नहीं रहता बट आप वो है नॉन डॉालिटी तब आप नहीं निकलोगे आपके एक नाम है एक नाम ही आप पकर के चलो अभिनाश आपके नाम है आप मौक्ष की रूप में सुपर कॉंससनेस में आपकी कॉंससनेस मिला दी तो आप अगे नहीं निकलोगे क्योंकि आप उसमें ओशो ने यही तो कहा था एक पड़दा है अगर आप उसके आगे जाते हो तो आप मिल जाते हो तब आप नहीं आ सकते सही माइन में वही है मौत बोलो तो सांती कुछ भी नहीं है जनम मरन की जो भी हम बोलते हैं न इससे मुक्तिव वही है तो वो भी आपका फुरुई विले क्योंकि आप ही गौड़ो आपको ही डिसाइड करना है कि चाहिए कि आपको तो डरना किस बात का कि ये जो बहुत लोगों ने ऐसा मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ बहुत लोगों ने इंजेक्शन ले ली तो बहुत कुछ सुनके वो डर रहे हैं देखिए आपका सोल अगर चूज करते हैं फाइब डाइमेंशन को एक्सपिरियंस करना तो कोई ने रोक शकता अगर आपने चूज क्या है बट आपको consciously और subconsciously दोनों में चूज करना है conscious की conscious से practice करके subconscious में देना है और वही गामा फिक्वेंसी आपका ब्रम्भांड में जाएगा वही creator के पास जाएगा हाँ, मैं great awakening को चूज करती हूँ और आप मुझे सहज रूप से ये ड्रामा से आपकी लव की दुनिया में रखिए ये चीज आपको practice करना है नहीं तो आप बोलोगे मूँ से ही दिन भर सोचते रहोगे या मैं जाऊंगी या नहीं जाऊंगे, डड़ते रहोगे क्या मेरी मौत तो नहीं हो जाएगी तो practice करना है अगर आप मुझे से पूछोगे मुझे कोई डर नहीं है ये 100% में truth बता रही हूँ मुझे कोई डर नहीं है इस चीज के लिए तो है ही नहीं कि मैं जाऊंगी कि नहीं जाऊंगी क्योंकर मुझे पता है मैंने choose किया है लव को बहुत पहले service to other को बहुत पहले मुझे खुशी मिलता है ये चीज में जब आपको खुशी मिलने लगेगी न ये चीजों में लव में और service to other में लव मतलब सबसे प्यार वो जो नाड़ी पुरुष वाला लव नहीं सबसे प्यार आपको प्रकृती देख की भी तब लव होगा पंची देख के आप खुश हो जाओगे स्काई देख के आप खुश हो जाओगे मैं जैसी होती हूँ दीरे दीरे आपने इनोसेंट बन जाते है बच्चों के तरह आपको बस सेलेंडर करना है एक बहुत सहज काम करना है जो भी आप क्रियेटर के बोलते हो फादर, मादर, बेहन, भाई उनके साथ जो भी रिलेशन अपनी किया है आपको बस बोलना है सब आप पर छोड़ते हूं सब आप पर छोड़ते हूं बस सेलेंडर करके रखना है वो सब कुछ जानता है और ये भी चीज आपको बताओ इधर जो भी लोग डेस्टिनी बोलते हैं जो भी बोलते हैं ये चीज कि ये होगा इतना डिस्ट्रॉई होगा ये होगा वो होगा एक चीज मैं आपको बता दू ये मैं दूसरी किसी वीडियो में भी बोली थी महावातर बाबा जी ने जो हमारी इस काल चक्र का अभी भैरव है उन्होंने काल चक्र में गमन किया था और उन्होंने देखने गया था कि जब आर्थ एसेंड कर रहा है तो हो क्या रहा है तो उन्होंने जितना बार गया उतनों बार उन्होंने अलग-अलग चीज देखी तो उन्होंने जो इस काल चक्र की मूल है महा काल उसके पास गये और पूछे कि ऐसा क्यों हो रहा है वगबन कि बार मार जितना बार में जारी उतनी बार अलग चीज कैसे हो सकता है तो महाकाल ने कहा कि उस टाइम को जिया जाता है प्रेडिक्ट नहीं किया जाता जो समय की मूल रेखा है अगर आप कुछ प्रेडिक्ट कर रहे हो तो वो अलग छोर बन रहा है क्योंकि आप देख ही नहीं सकते उस चीज को देख ही नहीं सकते बस उस चीज को अब जी सकते है अगर और ये चीज कौन कह सकता कि इंजेक्शन लेने से आप नहीं जाओगे आपके अंदर DNA अक्टिवेशन नहीं होगा आपको पता है मेरी DNA अक्टिवेशन मैंने 12-stand DNA अक्टिवेशन हीलिंग जो प्रसेस होता है मैंने 2019 में ली थी तब तो मुझे कुछ पता भी नहीं था मैंने इसलिए लिया था वो शेशन बहुत भाड़ी शेशन था वो उसके बाद मेरी कुंडलनी अपने आप खुल गई थी वो मैंने लिया था बस जिंदेगी का जो प्रॉब्लम था वो ठीक करने के लिए क्योंकि मेरे उपर पित्रोदोस था अगर मैं कौन सी लाइट वर कर आप पूछो तो मैं टैनसमियोटर हो ऐसी बलड लाइन में मैंने जनमी जो मेरी इतना पित्रोद थे जो मुक्त नहीं हो रहे थे क्योंकि उनको ये पता नहीं था हम खुद खुद को मुक्त कर सकते हैं ये जो हम जा रहे न लब की दुनिया में कर्मा एक हॉक्स हैं हाँ टाइम और कर्मा ये दोनों हॉक्स है जब आप ये सोचते हो कि हाँ मैं इधर आई और जो इस टाइम मुझे ठीक लगा मैंने किया अभी मैं परमात्मा की अन्स हूँ मुझे रियालाइजेशन है क्या खीक और क्या गलत और मैं अपने आपको इस कर्म जाल से मुक्त करती हूँ तब आप जब ये ट्रास्ट करते हो कि आप अपने आपको सभी कर्मों से मुक्त कर सकते हो उस टाइम आप कर्म से मुक्त होते हो आपकी खुद की लिंग बॉड़ी आपकी जो कर्म बोलते हैं आप वो चीज याद रखते हैं अगर आप किसी को माफ नहीं करते तब भी आप कर्में भी फसते हैं यह क्या मेरे साथ नहीं हो तब को पता इन दिनों मेरी सास की कुछ चीज मुझे बार बार याद आ रही थी और मैं डड़ रही थी कि वो याद आके मेरे उपर हाबी ना हूँ बाद में मुझे ये realization हुआ कि ये भी एक गलती है कि मैं डर रही हूँ उस सोच से फिर मैंने उस सोच को देखा और हसी कि वो कितना ड्रामा में फसी हुई है उस soul को मैंने गौड से prayer की कि उन soul को आप मुट करो उनको पता नहीं है वो क्या कर रहे थे और मैंने गौड को थेंक्यू बोली कि मुझे इतना कुछ इतना की चीजों की अंदर से पास की कि आज मैं इस जगा हूँ मुझे realization है मैं अपना healing के लिए इतना काम किया और एक मिनिट में वो चीज मेरी हिल हो गया बस एक सोच से बस वो डर भगा दी यह भी डर था कि वो चीज फिर से हाभी न हो जाए बट जो चीज आपके अंदर है वो आपको जितना आप उनको दबाओगे उन अंदर ही रह जाएगा वो बहर निकले आप उस सोच को देखके क्या reaction दे रही हो यह सबसे बड़ी बात है क्या आप दुकी हो रही हो क्या आप उस सोच को देखके आप डर रहे हूँ या आप हस रहे हो आपको बहुत लब फील हो रहा है उस सोल के लिए जिनको पता नहीं है वो क्या कर रहा है और आप माफ कर रहे हो यह चीज बहुत बड़ी बात है अभी बहुत लोग मेरे सुनिये मेरे हिसाब से अगर आप पूछोगे तो कुछ भी संबब है कोई भी मेरे डिक्सनारी में ना नो चीज की कोई बात नहीं तो जो लोग भी इंजेक्शन लिये ऐसा कुछ भी नहीं उनका डिना अक्टवेशन नहीं होगा हमें क्या पता यह जो इंजेक्शन लगे यह एक हुमनरेटी की ऊपर एक क्या बोलो मैं गिनिपिक बनाए गई टेस्ट होा हो सकता है कि humanity इससे उतर जाए उनको कोई काम ही ना हो ये भी हो सकता है कि कोई-कोई soul ने ये decide क्या हम इसको लेंगे उसके बाद हम इसको detox भी करेंगे और और पांच लोगों को हम जगाएंगे कि हाँ detox भी हो सकता है जो लोग ना जानते हुए लिया था उसके soul इनोसेंट है बस उन्होंने ले लिया था तो बहुत लोग आएंगे बहुत कुछ कहेंगे बट आपको fear में नहीं जाना है हमारे सबसे बड़े जो सत्रू है वो क्या है आपको पता है वो fear है और आपको मैंने बार बार यही चीज़ का आपको अपने डिक्सनरी से इस को हटाना है जो भी होगा जो भी हमारे लिए डिसाइड है हम उसको मानेंगे और हम खुश रहेंगे आप खुश रहते हो आनंद में रहते हो तो कोई नहीं रोख सकता आपको जाने में फाइब डैमेंशन पर मुझे तो यह टैग भी नहीं अच्छा लगता मैं तो बोलता प्रेम की दुनिया सब प्रेम से रहते हैं मुझे तो सब नहीं उस चीज का बहुत दिनों से मुझे ऐसा लगता था कि सब को पानी मिले मुझे बहुत दुख होता था कि पंची को पानी नहीं मिलती सबको खाना मिले, सबको सब कुछ मिले तो एही healing अभी का है और बहुत ज़्यादा देखिए जिन लोगों का 8-10 DNA activation फास्ट जो batch activation हुआ हमारे body मैंने इसके पहले भी बोला कि हमारी body अभी 3 star system फिर से बनेगी, हमारी chakra सारी removal होगे मार्ज हो जाएंगी और star बनेगी 3 तो जिनका hard chakra बन गया है अभी उनका time है जो नाभी का star है वो बनने मत्तब golden light body तो आपको ना मिट्टी के नीचे का जो चीज है वो बहुत सकरकंध हो गया चकुंदर हो गया, वो जो गाजर, मूली ये सब ने आपको बहुत help करेगा इस समय तो अगर आप lesson पर आज खाते हो तो वो भी खा सकते हूँ वो आप खुद पर feel करके देखना कि आपको वो खाने में खराब नहीं लगता या वो बहुत लोग नहीं खाते हैं भी इतना अच्छा नहीं लगता पर अगर घर में बन जाती हैं वैसे तो मैं बहुत सालों से नानवेच मैंने नहीं खाई बहुत सालों से नहीं खाती हूँ मुझे अच्छा ही नहीं लगता था कोई मैंने जब छोड़ा था तब मैंने इस चीज के लिए छोड़ा था कि कोई प्रानी को मार के खाना है इस चीज के लिए मुझे रोना आता था और इस चीज के लिए मैंने छोड़ा था तो उस टाइम से मैंने गार्लिक अनियन भी छोड़ दी थी पर बाद में घर में जब बनते हैं तो थोड़ी खा लेती हूँ नहीं तो नहीं खाती मत्तब मुझे इतना भी अच्छा नहीं खाती हूँ पर अवर्ट करके चलती हूँ तो आपको यह पता है कि आपको किस चीजों से आप लोग हो जाते हैं वह मत किजिए यही करेंट एनरजी यह बहुत ज़्यादा लाइट कोड आ रहा है अभी और आपका नीचे का जो चक्रा रिमूबल अभी होगा तो आपको पैड में लिप्ट साइड में क्योंकि यह जो नीचे का स्टार है ना यह हमारी फेमिनाइन एनरजी को दर साथ है तो आपकी लिप बॉडी पार्ट में पेन हो सकती है क्योंकि आपका नीचे का स्टार बनेगा जो अब यह स्टार अगर बनेगा तो 12 स्टैन डियने अक्टिवेट हो जाएगा अपका ठीक है तभी बनता है जब 12 स्टैन डियने अक्टिवेशन का आपका मतलब आपके अंदर पुग्रेस है और कुछ भी फीलिंग हो सकते है डेजीनेज, बॉमिटिंग यह सब हो सकती है डढ़िए मत ऐसा नहीं मैं इससे बाहर हूँ मैं भी इसके अंदर ही हूँ मैं भी सीख भी रही हूँ और अपको बता भी रही हूँ जो मेरी खुद का एक्सपरियंस है मैं वही चीज़ बतात खाना बहुत सहज खाना है और वेज मतलब उद्वीज चीज जिन्दा चीज खाना है मतलब जिन्दा मतलब वह जिन्दा चीज नहीं यह जो वेद जीज़ यही यह जिन्दा चीज मतलब पका हुआ नहीं गां नहीं फिल्दी जितना कच्छा आप खा सकते हो वह खाये और अपने आपको खूश रख़ें आनंद में रख़़ें जो भी जितना भी मिला है आपको गौड को गैटेटीड दीजे सुभा उठके अगर आपको नए सूरज को दीखना मिलता है खंडी हवा अपको लगता है पंचियों को देखने को मिलता है तो उस प्रकीति को देखके भी गैटेटीड दीजे कि मुझे ये इतना सुंदर देखने क को मिला gratitude आपना आपकी आसीरवाद को गोनिए कि कितना आसीरवाद मुझे मिला है रेकी का पांच हम बोलते हैं सुभा उठके कि आज के लिए मैं गुस्ता नहीं करूंगी आज के लिए मैं चिंता नहीं करूंगी सिर्फ आज के लिए मैं अपनी काम को बहुत अच्छे तरीके से करूंगी honesty के साथ सिर्फ आज के लिए मैं gratitude में रहूंगी आसीरवाद को गोनूंगी सिर्फ आज के लिए मैं साड़ी living चीज के लिए दैलू रहूंगी, kind रहूंगी, ये चीज मैं सुबा उटके बोलती हूँ, अपने आपको बोलती हूँ और खुश फिल करती हूँ, किसी भी टाइम आप present moment में आ सकते हैं, ये चीज सोच कर, और आप जब present moment में रहना सीख जाते हैं, उससे बड़ी meditation अज कुछ होती भी नहीं है, और ये बहुत सहज है, मैंने देखा है, मुझे 2016-2017 में लगता था ये चीज इतना कठिन है, मैं कैसे करूंगी, मेरी साड़ी जिन्दगी में जितना भी ये हुआ है, ये साड़ी चीज मैंने से प्रेम से क्या है, और आपको पता है कि इतना कठिन भी नहीं था, मैंने सिर्फ सेलंडर किया है, और कुछ नहीं, किस पर सेलंडर करें, एक्जिस्स्टेंस पर, खुद पर, और नोग्जिस्टेंस पर, जिसको आप देख भी नहीं सकते, जो शक्ती सब कुछ कर रहे हैं, उन पर सेलंडर करें, आज के लिए इतना ही आगे हम जो creation के लिए हमने बेंगौली बनाए हैं उनके वडियो हम बनाएंगे सबसे बहुत बहुत प्यार देखते हैं आगे प्रेम की दुनिया में सबसे मिलेंगे मौज करेंगे मेरी प्यारे भाई बेहनों से थेंक यू थेंक यू मौज करेंगे